पॉधार उपन का कारेकरम रठागी है पाच जुन विसु परियावरन दिवास के अबसर से हम लोग अभी तक निरंतर पॉधार उपन कर लोगों को जागरूप कर रहे हैं और परियावरन संद्रक्षन की ओर एक कदम बढ़ा है पेड़ पोध्य से कितना लाव है लोगों को ये बताई बहुत जॉधा लाव उठाट लगाने होताwiązा ए म्लगों को जागरूप करना ज्हांता कर रहा है कई ए-पोदा आम इस फित्ना को सथी क्या जाग्रूप कर 17 पिछले कई वर्सों से ये कारिक्रम बहुत संस्थाओं को माध्यम से चल रहा है लेकिन ये युवा सोच के माध्यम से पिछले दीड़-दो महिना से लगातार पेड लगाके लोगों को जागरु करने का प्रियास किया जा रहा है कि अगर पेड़ नहीं है तो जीवन का इस्टित ही नहीं सब सकते हैं, ऑपने अस्टित को बचाने का प्रियास का या चाल रहे हैं, जहाई कुछ लोग जो पेंड पौधे को नहीं बचाने का काम करण को क्या संदेश देना चाहते हैं देखिए युवा सोच के रिसब जी और उनकी पूरी टीम के द्वारा आज गोविनपूर का चैन किया गया है अपने ब्रियत ब्रिक्षार ओपन कारिकरम के तहच जिसमें हमारे भी समाथ से भी हमारे सिवसंकर विया उपस्तित हैं राजेज जी उपस्तित हैं और तमाम जितने भी आस पास के लोग हैं हम तो सबसे पहले युवा सोच की टीम को धनेवाद देते हैं गोविनपूर में आए और प्रियावरन का संदेश देने आए हैं हम लोग इनका धनेवाद देते हैं रही बात जहां तक ब्रिक्षारोपन की ब्रिक्ष एक ब्रिक्ष तो सौपुत्र के समान होता है आज के दिन में गोविनपूर के जो आसपास का छेत्र है ये बड़ी- पावर लफार्ज के परदूसन को जहेल रहा है इस छेत्र में तो लगभग 10-20,000 पेड़ों की सकता असकता है हम लोग भी बात कर रहे हैं लेकिन हम लोग धनेवाद देते हैं युगा सोच के पूरी टीम का कि आज आप आए हैं हर एक और इनका लक्ष है पांच जून से ज यहाँ लगाने का प्रियास है आज की युओं को यही संदेश देना चाहता हूं कि युओं का अगर सोच रिच्छा रोपन स्वक्षता पे अगर आता है तो जितने भी हमारे छेत्र में गोविनपूर में आप गंदगी देखते हैं आप जिस मैदान में आए यहाँ गंदगी का भी अंबार है पस हमारा यही है कि जितने भी युवा है उनसे यही एक निर्देश है कि आप जल से जल अपने छेत्र को स्वक्ष रखे और आप कोविट काल में देख चुके हैं कि ऑक्सिजन के कमी के कारण बहुत लोगों की जान गई है और गोविनपूर एक ऐसा छेत्र है जो कि पूरा पर्दूसन से गसित है चारो तरफ मल्टिनेशनल कंपनी आए हैं जिसके वज़़ा से पर्दूसन की जंसहलाब पूबर के आ इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद